दोस्तों, रामायण की लगभग सभी कथाओं से हम सभी परिचित ही हैं, लेकिन फ्रेंड्स, इस महाकाव्य में रहस्य बनकर छुपी है कुछ ऐसी छोटी छोटी कथाएं जिनसे हम लोग परिचित नहीं हैं। तो आइए दोस्तों, आज के अपने इस वीडियो में हम आपको रामायण से जुड़ी वो दस बातें बतलाते हैं जो रामायण के विषय में बहुत से लोग नहीं जानते होंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई देरी के हुए शुरू करते हैं इस वीडियो को और बतलाते हैं आपको इनके बारे में। फैक्ट नंबर वन, दोस्तों क्या आपको पता है कि रामायण प्रभु श्री राम के जन्म से कई साल पहले ही लिखी जा चुकी थी। रामायण महाकाव्य की रचना महर्षि वाल्मीकि जी ने की है। इस महाकाव्य में चौबीस हजार श्लोक, 500 उपखंड तथा उत्तर सहित सात कांड हैं। फैक्ट नंबर टू, दोस्तों valmiki ramayana के अनुसार भगवान श्री रामचंद्र जी का जन्म चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को पूर्ण वसु नक्षत्र में कर्क लगन में हुआ था। उस समय सूर्य, मंगल, शनि, गुरु और शुक्र ग्रह अपने अपने उच्च स्थान में विद्यमान थे तथा लग्न में चंद्रमा के साथ गुरु विराजमान थे। यह सबसे उत्कृष्ट ग्रह दशा होती है। इस घड़ी में जन्मे बालक अलौकिक होते हैं। फैक्ट नंबर तीन, फ्रेंड्स जिस समय भगवान श्री रामचंद्र जी वनवास गए उस समय उनकी आयु लगभग 27 वर्ष की थी। राजा दशरथ प्रभु श्री राम को वनवास नहीं भेजना चाहते थे, लेकिन वे वचनबद्ध थे। जब प्रभु श्री राम को रोकने का कोई उपाय नहीं सूझा तो उन्होंने श्री राम से यह भी कह दिया कि तुम मुझे बंदी बनाकर स्वयं राजा बन जाओ। फैक्ट नंबर फोर, फ्रेंड्स क्या आप जानते हैं कि रामायण के अनुसार समुद्र पर पुल बनाने में पांच दिन का समय लगा था। पहले दिन बानरों ने चौदह योजन, दूसरे दिन बीस योजन, तीसरे दिन इक्कीस योजन, चौथे दिन बाईस योजन और पांचवें दिन तेईस योजन का पुल बनाया था। इस प्रकार कुल सौ योजन लंबाई का पुल समुद्र पर बनाया गया था। यह पुल दस योजन चौड़ा था। यहाँ हम आपको बतला दें कि एक योजन लगभग तेरह से सोलह किलोमीटर के बराबर होता है। फैक्ट नंबर पाँच, फ्रेंड्स हम सभी जानते हैं कि लक्ष्मण द्वारा शूर्पणखा की नाक काटे जाने से क्रोधित होकर ही रावण ने माता सीता का हरण किया था। लेकिन क्या आपको यह पता है कि स्वयं रावण की बहन शूर्पणखा ने भी रावण को सर्वनाश होने का श्राप दिया था, क्योंकि रावण की बहन शूर्पणखा के पति विद्युत जीव का वध रावण ने स्वयं किया था। तब शूर्पणखा ने मन ही मन रावण को श्राप दिया कि मेरे ही कारण तेरा सर्वनाश होगा। फैक्ट नंबर छह, दोस्तों कहते हैं कि जब हनुमान जी ने लंका में आग लगाई और वे एक सिरे से दूसरे सिरे तक उछल उछल कर जा रहे थे तो उनकी नजर शनिदेव पर पड़ गई। वे एक कोठरी में बंधे पड़े थे। हनुमान जी ने उन्हें बंधन मुक्त किया। मुक्त होने पर उन्होंने हनुमान जी के बल बुद्धि की भी परीक्षा ली और जब उन्हें यकीन हो गया कि वह सचमुच में भगवान श्री रामचंद्र जी के दूत हनुमान जी हैं तो उन्होंने हनुमान जी से कहा कि इस पृथ्वी पर जो भी आपका भक्त होगा मैं उस पर अपनी कुदृष्टि कभी नहीं रखूंगा, उसे कभी कोई कष्ट नहीं दूंगा। इस तरह फ्रेंड्स शनिवार को भी मंदिरों में हनुमान चालीसा का पाठ होता है तथा आरती गाई जाती है। फैक्ट नंबर सात, दोस्तों क्या आपको पता है कि जब खर दूषण मारे गए तो एक दिन भगवान श्री रामचंद्र जी ने माता सीता जी से कहा कि प्रिय, अब मैं अपनी लीला शुरू करने जा रहा हूँ। खर दूषण मारे गए, शूर्पणखा जब यह समाचार लेकर लंका जाएगी तो लंका पति रावण आमने सामने की लड़ाई तो नहीं करेगा, बल्कि कोई ना कोई चाल चलेगा और मुझे अब दुष्टों को मारने के लिए लीला करनी है। जब तक मैं पूरे राक्षसों को इस धरती से नहीं मिटा देता तब तक तुम अग्नि की सुरक्षा में रहो। भगवान श्री रामचंद्र जी ने उसी समय अग्नि प्रज्वलित की और माता सीता प्रभु श्री रामचंद्र जी की आज्ञा लेकर अग्नि में प्रवेश कर गई। सीता माता जी के स्थान पर ब्रह्मा जी ने माता सीता जी के प्रतिबिंब को ही सीता जी बनाकर उनके स्थान पर बैठा दिया था। फैक्ट नंबर आठ, दोस्तों क्या आपको पता है कि रावण जिन सीता माता का हरण कर ले गया था वे माता सीता का प्रतिबिंब थी और लौटने पर प्रभु श्री राम ने यह पुष्टि करने के लिए कि कहीं रावण द्वारा उस प्रतिबिंब को बदल तो नहीं दिया गया, इसलिए प्रभु श्री राम ने सीता माता से अग्नि परीक्षा में प्रवेश करने को कहा, जो कि अग्नि के घेरे में पहले से सुरक्षित ध्यान मुद्रा में बैठी थी। अपने प्रतिबिंब का सहयोग पाकर वे ध्यान से बाहर आईं और प्रभु राम से आकर मिली। फैक्ट नंबर नौ, फ्रेंड्स कहा जाता है कि कपि नाम की एक बानर जाति थी। हनुमान जी उसी जाति के ब्राह्मण थे। शोधकर्ताओं के अनुसार भारतवर्ष में आज से नौ से दस लाख वर्ष पूर्व बंदरों की एक ऐसी विलक्षण जाति में विद्यमान थी जो आज से लगभग पंद्रह हजार वर्ष पूर्व विलुप्त होने लगी थी और रामायण काल के बाद लगभग विलुप्त ही हो गई। इस बानर जाति का नाम कपि था। मानव नुमा यह प्रजाति मुख और पूंछ से बंदर जैसी नजर आती थी। भारत से दुर्भाग्यवश कपि प्रजाति समाप्त हो गई, लेकिन कहा जाता है कि इंडोनेशिया देश के बाली नामक द्वीप में अब भी पुच्छधारी जंगली मनुष्यों का अस्तित्व विद्यमान है। और फैक्ट नंबर दस, दोस्तों क्या आपको पता है कि विश्व में रामायण का वाचन करने वाले पहले वाचक कोई और नहीं प्रभु श्री राम जी के पुत्र लव और कुश थे, जिन्होंने राम कथा स्वयं अपने पिता प्रभु श्री राम के आगे गाई थी। पहली राम कथा पूरी करने के बाद लव कुश ने कहा भी था कि हे पितु भाग्य हमारे जागे, कि राम कथा कही राम के आगे। इससे आप राम कथा की महिमा को समझ सकते हैं। तो दोस्तों यह थी रामायण से जुड़ी दस ऐसी बातें जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते होंगे। उम्मीद करते हैं आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और, और कमेंट्स में जय श्री राम लिखना ना भूलें। और ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो देखते रहने के लिए आप हमारे इस चैनल Gyan Manthan को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।